सब्सक्राइब करें में पिलीशेज ब्यूटी यूट्यूब चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को रोजाना इसकी अपडेट्स पाने के लिए और आप मुझे फॉलू कर सकते हैं मेरे सोशल मेडिया प्लाटफॉर्म्स पर जैसे की इंस्टेग्राम एंड स्नैपचैट हाई आप सब आपको अभी जो है मेरी जो आवाज है बहुत धीरे सुनाई दे रही होगी एस कंफियर टूब है मेरी पुरानी वाली वीडियोज वह क्या है कि अभी इस वर्त रात के सवावारा बज रहे हैं और अभी नो उप्ची आवाज में विल्कुल नहीं बोल सकती अभी मैं अपनों के साथ आज एक रिव्यू जो है शेयर करने वाली हूँ फ्री विल्क फेयर किट का यह अचली मुझे रिसीव हुआ था एक से डेड़ महीने पहले इनकी बॉटल्स अब देख लो इन्हें आधे से जादा में यूज कर चुकी और श्यांपू तो इतना सा मुझे यूज करते है और वाली में हमें लोगेए कंणिनर के यूज करते में मुझे से फोगका। यहां पर जो तीसरा प्रोडक्ट है सेरम करते ही चाहिए थोड़ा सा ही क्यों नहीं मेरे सेर्म है लिए तो यहां पर तीन चीज़ें कि आपको आपकी हैर केत में जो की मिलकुत पर मतलब है आप अपने हजाब से अपने हेर गोल्स के हिसाब से आपके हेर कलर है या नहीं आपको किस तरीकी कि आपके बाल चाहिए आपको क्या प्रॉब्लम्स हैं आपके बालों से मतलब स्प्लेट एंड है यहां फिर बहुत ज़दा हेर फॉल है आप अपना जो शांपू का कलर खुद से चूज कर सकते हो और सबसे अच्छी बात यह है यहां पर आपका जो नेम लिखा रहता है यहांसे कि यहां पर मेरा नाम लिखा है विंपी तो गाइज यह जो है काफी तीनों चीज़े मुझे बहुत ही जादा अच्छी लगी है और ऐसे प्रॉडक्ट्स जो कि आप खुद से मतलब परस्ट करना पड़ेगा कैसे आउडर करना है मैं आपको पूरा जो एक तरीका बताऊंगी और इनका जो परचेज लिंक है वह भी मैं डिसक्रिप्शिन बॉक्स के अंदर दे दूँगी तो डिसक्रिप्शिन बॉक्स चेक करना बिल्कुल मत बूलना आप लोग को पता है कि मुझे तो पहले हम पाकेजिंग की बात कर लेते हैं आप यहां पर देख सकते हो कि शैंपू की जो पैकेजिंग्ग शैंपू और कंडेशनल की जो पैकेजिंग्ग है वह अल्मूस्ट सेम है बस थोड़ा सा यूनों मतलब हलका पुलका साही फरक है तो यहां पर आप देख सकते हो कि इनकी पैकेजिंग है पंप के अंदर आता है आप अपने हिसाब से प्राइज वगरा भी इसके दर चूज कर सकते हो मतलब थोड़ी क्वाणिटी उपर नीचे होगी यह आक्शली जो है मैंने कॉंबो लिया था और यह वला जो कंडेशनर है यह 150 ml और यह 250 ml जो शैंपू है और सेरम की जो बॉटल है मतलब इसकी जो पैकेजिंग है काई यह बहुत ही ज्यादा क्यूट है मुझे इसकी पैकेज पता नहीं क्यों मुझे बहुत जदा अट्राक्टिव लगती है यहां पर आप देख सकते हो कि यह एक प्रॉपर के साथ आता है तो आप खुद से मतलब अपने हिसाब से अपने बालों के लंबाई के हिसाब से चूज कर सकते हो मैनेज कर सकते हो इसकी जो क्वांटिटी है पहले मैं आपको इसके शैंपू के बारे में बताते हूं जैसे से मैंने इसको दो महिने से अभी ज्यादा यूज किया होगा तभी इतनों ज्यादा ही क nive Scam जो मेरे शैंपू के उपर इंग्रेडियंट्स है वो आप यहां पर देख सकते हैं मैं यहां पर स्क्रेंशॉट जो है वो डाल दूंगी काफि सारे इंग्रेडियंट्स है जो की बताना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है ब्लूबैरी एक्स्ट्राक्ट है इसके अंदर होहोबा के बारे में तो बताए दिया प्रीविल नाम है ब्रैंड का और यह सारे चीज़े जो है इनके अंदर है और यहां पर यह जो कंडेशनर है यहां पर भी काफी सारे जो इंग्रेडियंट्स है वो दिये हुए है अगला जो प्रोड़क्ट है वो है यह सिरम दोस्तों जाने के बाद बहुत ही जादा इंस्टेंट्ली ऐसे सॉफ्ट और स्मूध हो जाते हैं मतलब कुछ श्यांपू जो है जिन्हें जब आप यूज करते हो जब आप अपने बालों को इस तरीके से स्क्वीज करते हो ना दोने के बाद तो इतने जादा रफ होते हैं उस वाप पाल के मतलब बताने सकते हैं बहुत ज़्यादा रफ हो जाते और सुखने के बाद तो बहुत ही ज़्यादा घंदे लगते हैं और उन शांपू को अब एक से दूसरी बार तो यूज ही नहीं कर सकते लेकिन इस हैर केट में ऐसा मुझे बिल्कुल भी डिसपॉइंट मैं न ज़रूर करती हूं मतलब बहुत ज़दा टैली का मौसम भी कुछ इस तरीके का है बहुत ही चिपचिपा पसीना आता रहता है बालों में भी और तीन बार शांपू ना करो तो बालों की जो हालत है वह बहुत ज़दा खराब हो जाती है तो इसलिए शांपू तो करना ही और कुछ केमिकल्स वगरा भी इसके अंदर यूज किये गए हैं और एक चीज ध्यान रखेगा जब भी आप बालों को वाश करते हैं तो कभी भी शांपू बालों में इस तरीके से नहीं लगाना चाहिए यह बहुत ही गलत तरीका है आप अपने बालों को डामेज कर रहे ह कुछ का बढ़न लगा है सेरम और कंडिशनर कभी भी आपको किस कैल पर इस तरीके से अप्लाइज करना होता है ऐसा है कि सिर्फ इसी प्राइज को जो हैं वो किसी भी ब्रांट को अगर जो दोबाध अपने जो बालों को थोड़े बहुत बहुत ब्राइज शहां हो चुके हैं और काफी मतलब सॉफ्ट और स्मूज है और गाइस इस हेर किट को यूज करने के बाद मेरे हेर फॉल जो है वह बहुत जाला कम हो रहा है यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर यह प्लान नहीं था कि मैं आपको दिखाऊंगी लेकिन मुझे लगा कि आपको दि बाल कुछ काफी हट तक मतलब यहां पर ड्राय हो गए है इसलिए मैं कॉम कर रही हूं लेकिन जब आप अपने बालों को जो है शैंपू करेंगे आप यहां पर देख सकते हैं सिर्फ एक बाल है टच वर्ड तो यहां पर देख सकते हो काफी सॉफ्ट हो जाते हैं आपके ब बाल में काफी जाधा फरक आया है लेकिन बालों में थिकनेस आई है यह मैं नहीं बहुन सकती है च्यांकि मुझे रही हुआ है लैकिन अगर अगर की जाब करना चाहते हैं। दिसेया चाहते हैं तो आप सिरीप्शन के लिए इसे मैं को बता करना चाहते हैं तो मैं आपको बता जाती हूं कि आपको इसे और कैसे करना है चली जल्दी से देखते हैं इसके लिए आपको जाना पड़े गा मेरी मुबायल स्क्रीन पर सबसे पहले तो आपको जो description के अंदर जो link दिया हुए वहाँ पर जाकर के आपको click करना है और कुछ इस तरीकी का interface खुलेगा और खुलने के बाद आपको कुछ ऐसा यूनो दिखेगा और वहाँ पर जाकर के आपको no more पर click करना है कुछ इस तरह से इस तरह से आपको यहाँ पर लिखा हुआ है सब कुछ और उसके बाद यहाँ पर start online hair assessment यहाँ पर जाकर के सबसे पहले तो आपको अपने hair type जो है वो चूज करना है आपके बाल smooth, straight है, wavy है या curly है मेरे जो है straight है तो मैं straight पर click करूँगी यहाँ पर जाकर के आपको next पर जाना है और उसके बाद usually your hair is मेरे जो बाल है, वो बहुत ज़्यादे dry हैं तो dry पर मैं click करूँगी उसके बाद done, next नेक्स्ट, हमारी length की, हमारे जो hair की length है वो long है मेरे hair तो मैं long पर click करके done करूँगी next उसके बाद जो thickness है हमारे बालों की वो choose करनी है मेरे जो बालों की thickness है वो काफी ज़्यादा पतले ह नेक्स्ट और मेरे जो बालों का वॉल्यूम है काफी कम है तो वेरी लो वॉल्यूम पर मैं यहाँ पर क्लिक करूंगी डन नेक्स्ट और जो मेरा स्कैल्प है वो ज्यादा तर जो है लिटल बिल्ट इची रहता है जब मैं अपने बालों को दो से तीन दिन तक वाश ना करूं तो थोड़ा इची हो जाता है तो डन नेक्स्ट और डैंडरफ मेरे बालों में काफी ज्यादा है अल लॉट डन और कम्बिंग करते टाइम मेरे जो बाल है वो बहुत ज़ादा जहरते हैं तो डन और पिछले तीन महीनों में मैंने अपने बालों को चलर नहीं कराया और लास्ट मंट्स में ने कोई बी अपने करते हूं से वाई कॉंब खे और हाओ दो यू स्टाइल यूर है यू चूज वन मोर देन वन के तो मैं इन में से जो है कुछ भी नहीं लगाती नन और वेर यू विल स्पेंग नेक्स तू मंथ इंडिया आप्विसली और स्टेट जो हमें चूज करना है और डेली डन and which hair care product are you currently using so I am using right now sun silk okay select water hardness in your area hard water जो है आता है मार एरिया में next on average how many hours per day are you exposed to direct sunlight कहीं पर भी नहीं जाती हूं है चलो एक से तीन घंटे हम लिख देते हैं आपर done what are you your hair goals okay मुझे मेरे बालों में चाहिए thickness और मुझे मेरे जो है entire dryness और मुझे अपने जो बाल हो बिल्कुल भी dry नहीं चाहिए है और वॉल्यूम चाहिए मेरे बालों में बस बहुत है हाँ damage repair आच तीन से हम जादा जो है चूज नहीं कर सकते ओके next और पिंक कलर मुझे बहुत जादा पसंद है तो मैं यहां पर पिंक चूज कर रही हूं next name to be printed on the bottle यह बहुत यह अच्छी चीज है और आठ लेटर्स जो है होने चाहिए यहां पर मैं अपना नाम जो है वो हो चूज कर लूंगी विंपी ने नेक्स्ट को मेड फॉर विंपी तो यहां पर सब कुछ हो गया है और इसके बाद see your ingredients ओके ingredients भी हमें चूज करने मतलब ingredients भी हमें जो है वह दिखेंगे प्रो वाइटमिन बी बायोटीन रिक्वायर्मेंट नैचुरल सीबम ओके तो यह सारी जो है ओमेगा 3 यह सब कुछ होगा buy your personalized kit यहां पर हमें जाकर के इसे जो है purchase करना है तो यह है हमारी kit इस तरह की kit हमें मिलेगी तो combo आप चूज कर सकते हो single kit आप चूज कर सकते हो तो add to card पर आपने click करना है तो अभी तो मैं सिर्फ आपको दिखा रही हूं कि इस तरीके से आपको जो है करना है मेरे पास तो shampoos already पड़े हुए हैं तो जब खतम होगी उसके बाद ही मैं अपने लिए order करूंगी तो इस तरीके से जो है आपको इसे मंगवा लेना है तो guys I really hope आपको जो है पूरा जो प्रसीजर है वो समझ में आ गया होगा तो आज की वीडियो को यहें पर end करते हैं मैं मिलूंगी आपसे मेरे next वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक क्यार